Then short answer questions, इसमें आपका पहला क्वेश्चन है sample question one, find the zeros of the polynomial x square plus one by six x minus two and verify the relation between the coefficients and zeros of the polynomial. अच्छा क्वेश्चन है ये, इजी है। देखिए आपको दे रखा है P x is equals to x square plus one by six x minus two. Zeros find करने के लिए जनरली हम इसको is equals to zero कर देते हैं। अब यहाँ पे जो प्रॉब्लम देने वाली चीज़ है वो ये है सिक्स, जो कि आपका आ रहा है डिनोमिनेटर में। तो आप क्या कीजिए, इस फ्रैक्शन को थ्रू आउट सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए। ऐसा करने से ये जो सिक्स है ये एलिमिनेट हो जाएगा। या इसको अगर आप अदर वे सोचें तो सिक्स का आप एलसीएम लेंगे या सिक्स को आप मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर और माइनस टू में, वही एलसीएम वाली बात हो गई, ये वन है और ये वन है, तो भी आपको वही मिलेगा जो कि आपको सिक्स को मल्टीप्लाई करने के बाद पूरी इक्वेशन में मिलेगा। ठीक है, तो जैसा आपको ठीक लगे वैसा आप कर दीजिए। मेरे हिसाब से आपका जो एलसीएम आता है उससे आप थ्रू आउट मल्टीप्लाई करा करें सारे न्यूमरेटर्स को, वो बेस्ट है। So multiplying P x by six we get six x square plus x minus twelve is equals to zero. ये चीज़ आपको मिल रही है। अब जीरोस फाइंड करने के लिए आप splitting of middle term, quadratic formula, completing the square method, जो आपको अच्छा लगे आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरह के क्वेश्चन में जनरली हम प्रेफर करते हैं स्प्लिटिंग ऑफ मिडल टर्म, क्योंकि आपको वो इतने ज़्यादा हार्ड क्वेश्चंस इस चैप्टर में नहीं देंगे। क्वाड्रेटिक इक्वेशन रहेगा उसमें आपको हो सकता है कि क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ करना पड़े, बट इन जनरल इस चैप्टर में, पर्टिकुलर चैप्टर में आपको ऐसे क्वेश्चन नहीं देंगे। आप इसको स्प्लिटिंग ऑफ मिडल टर्म से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे x है, इसके साथ कुछ नहीं है, मतलब वन है, तो प्लस करके आपको दो नंबर ऐसे चाहिए जो कि वन दे दें, और मल्टीप्लाई करके दो नंबर ऐसे चाहिए जो कि सिक्स इंटू माइनस ट्वेल्व है ना। एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट होता है six multiply by this constant term with it sign, negative sign, minus twelve, तो ये आपको मिल जाएगा माइनस सेवेंटी टू। अब आप देखकर ही समझ सकते हैं माइनस सेवेंटी टू और वन, नाइन एट जा सेवेंटी टू। आपको अगर इसमें प्रॉब्लम होती भी है तो इट इज़ वेरी ईजी, आप इसके फैक्टर्स फाइंड कर लीजिए, ये कुछ इस तरह से होंगे। अब आप देखिए टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, ये आपका एट और ये नाइन। मुझे ये वन चाहिए, मैं फोकस कर रहा हूँ इस वन पे कि ऐसे दो नंबर हों जिनको या जिनके बीच अरिथमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद मुझे वन मिल जाए। अरिथमेटिक ऑपरेशन कौन सा? माइनस साइन, सब्ट्रैक्शन। तो इस तरह से मैंने सोचा, तो नाइन और माइनस एट, नाइन और माइनस एट, देख लीजिए आप, नाइन माइनस एट जा minus seventy two, nine minus eight मतलब वन, तो ये आपको मिल रहा है क्या, Six x square plus nine x minus eight x minus twelve is equals to zero. आपने थ्री एक्स कॉमन लिया तो टू एक्स प्लस थ्री और टू एक्स प्लस थ्री। अब टू में क्या मल्टीप्लाई करें कि एट आए, माइनस का माइनस फोर और माइनस फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया। So three x minus four into two x plus three is equals to zero. तो एक्स आपको मिल रहा है four by three and x is equals to minus three by two. दो वैल्यूज आपको मिल रही है। ठीक, वेरी वेरी इजी। एक बार फिर आप समझ लीजिए, जब भी आपको रूट्स निकालने हैं तो कोएफिशिएंट ऑफ एक्स आपके पास जो है वो प्लस करके दो नंबर के साथ आना चाहिए, और जो आपके पास कांस्टेंट टर्म है उसको मल्टीप्लाई आपको करना पड़ता है कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, और वो भी दो नंबर को मल्टीप्लाई करके आपको मिलना चाहिए। मैंने 72, अगर आप समझ नहीं पा रहे हैं कैसे करना है 72 को फैक्टराइज, तो आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं। अब मुझे दो नंबर से सोचने हैं जिनको प्लस करने पे वन आए और मल्टीप्लाई करने माइनस सेवेंटी टू आए। अगर मैं टू टू जा फोर लेता, उसके बाद थ्री थ्री जा नाइन, टू जा एटीन, एटीन फोर में कोई रिलेशन नहीं होता। टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व करता, ट्वेल्व उसके बाद थ्री टू जा सिक्स, इसमें रिलेशन नहीं होता। तो ये थोड़ा सा आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको आ जाएगा। वैसे देखकर समझ में आता है कि वन है तो नाइन माइनस एट, ठीक। तो आपको दो जीरोस मिल रहे हैं, फोर बाय थ्री और माइनस थ्री बाई टू। अब दूसरी चीज़ इनका रिलेशन, तो देखिए रिलेशन इनका बहुत ईजी है। A x square plus b x plus c, ये दोनों आपके क्या हैं, अल्फ़ा और बीटा, ये आप जानते हैं। X square minus alpha plus beta x plus alpha beta, ये चीज़ भी हम पढ़ चुके हैं बहुत बार, पर ठीक है एक बार और देख लेते हैं। तो alpha plus beta sum of roots ये आपका होता है माइनस बी बाय ए, और alpha beta product of roots ये आपका होता है सी बाय ए, ठीक है। तो हमें ये रिलेशन जो दोनों की है कोएफिशिएंट्स के साथ, कांस्टेंट टर्म्स के साथ, ये वेरीफाई करनी है। अब आपके पास ओरिजिनली इक्वेशन में ए बी सी क्या दे रखा है, आपकी इक्वेशन ये रही। तो यहाँ पे आपको ए दे रखा है सिक्स, बी दे रखा है वन, सी दे रखा है माइनस ट्वेल्व, ठीक है। इसको मैं नीचे लिखता हूँ तो अच्छा रहेगा। अब आप देखिए अल्फ़ा प्लस बीटा मतलब four by three plus minus of three by two, तो ये four by three minus three by two मतलब eight minus nine by six मतलब माइनस वन बाय सिक्स, ठीक है। अब क्या ये माइनस बी बाय ए के इक्वल है, तो minus b by a, b है आपका वन, ए है सिक्स, तो minus one by six minus one by six के इक्वल आ गया। ये हमारा हो गया वेरीफाई। अब प्रोडक्ट ऑफ रूट्स ये हम देख लेते हैं। तो प्रोडक्ट मतलब क्या है, अल्फ़ा बीटा, अब अल्फ़ा बीटा आपके थे फोर बाय थ्री और माइनस थ्री बाई टू, तो four by three into minus three by two, ये थ्री और थ्री कैंसिल, ये दोनों कैंसिल, तो टू और minus sign, so minus two. अब ये होता है सी बाय ए के इक्वल, तो सी है आपका कितना, देख लीजिए आप, माइनस ट्वेल्व और ए है सिक्स, तो ये भी माइनस टू आ गया, तो ये दोनों भी वेरीफाई हो गए, दोनों की वैल्यूज इक्वल आ रही है। इस तरह से इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। देन एक्सरसाइज 2.3, इसमें मैं सारे क्वेश्चंस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि सभी क्वेश्चन सिमिलर हैं, कुछ भी इसमें अलग नहीं है। आपको हर एक क्वेश्चन में फैक्टराइज करना है, रूट्स फाइंड करना है और जीरोस और कोएफिशिएंट्स के बीच की रिलेशन वेरीफाई करना है। तो मैंने कुछ चुनिंदा क्वेश्चंस थे, उनको पिक कर लिया है और उन्हें मैं आपको सॉल्व करके बता दूंगा। तो मैंने पहला क्वेश्चन पिक किया है fourth, you have to find the roots of the polynomial t cube minus two t square minus fifteen t. तो इसको आप लिख लीजिए पी टी, मैंने यहाँ पे भी टी लिख दिया सॉल्यूशन में। <laughs> So t cube minus two t square minus fifteen t. जब भी आपके पास कांस्टेंट टर्म नहीं होता है और वेरिएबल थ्रू आउट होता है, मतलब वही वेरिएबल थ्रू आउट प्रेजेंट रहता है, तो इसको आप कॉमन ले सकते हैं। ये हो जाएगा t into t square minus two t minus fifteen. ठीक, अब इसको जब आप ज़ीरो करेंगे तो टी तो आपको ज़ीरो मिल जाएगा, ये आपका हो गया एक रूट। अब t square minus two t minus fifteen, इसको आपको चेक करना पड़ेगा। तो अब देखिए प्लस करके आपको मिलना चाहिए माइनस टू, मल्टीप्लाई करके आपको मिलना चाहिए minus fifteen. Once again it is very easy, five three या fifteen, five minus three is equals to two, minus का है तो माइनस फाइव प्लस थ्री कर दीजिए। So minus five plus three, minus five plus three, ठीक है, minus five into three minus fifteen, minus five plus three minus two. So t square minus five t plus three t minus fifteen is equals to zero. T common लिया आपने, t minus five, t minus five plus three is equals to zero. So t plus three into t minus five is equals to zero, we are getting finally t is equals to minus three and t is equals to five, और t is equals to zero आपको मिल गया। So the zeros are alpha is equals to zero, beta is equals to minus three, gamma is equals to five. ठीक है, अब हम इनकी रिलेशन वेरीफाई करते हैं। तो अब देखिए आपके पास जो इक्वेशन है T cube minus two t square minus fifteen t और ये प्लस ज़ीरो कर दीजिए आप डी के लिए। तो alpha plus beta plus gamma, ये क्या होता है आपका? माइनस बी बाय ए, ठीक है। इधर आपके ए बी सी डी क्या है? ए है आपका वन, बी है माइनस टू, सी है माइनस फिफ्टीन और डी है ज़ीरो। तो चलिए पहले मैं माइनस बी बाय लिखता हूँ। So minus of minus two by one मतलब कि टू। अब अल्फ़ा बीटा और गामा इन तीनों को ऐड करने पे आपको टू मिल रहा है, देख लीजिए आप, ज़ीरो माइनस थ्री फाइव, ठीक है, ज़ीरो माइनस थ्री फाइव तो two, two is equals to two, तो ये आपका हो गया verify, very very easy. Then इसके बाद पेयर ऑफ टू रूट्स उनका सम या पेयर ऑफ प्रोडक्ट्स उनका sum, alpha beta beta gamma alpha gamma is equals to ये होता है सी बाय ए। तो अल्फ़ा ज़ीरो है तो ये ज़ीरो और ये आखिरी वाला ज़ीरो, बीच वाला बीटा गामा क्या मिल जाएगा आपको, minus three into five means minus fifteen. अब सी क्या है आपका माइनस फिफ्टीन, ए क्या है वन, ठीक। So minus fifteen upon one मतलब माइनस फिफ्टीन, ये भी आपका हो गया वेरीफाई। अब लास्ट वाला अल्फ़ा बीटा गामा, ये तो देखकर ही समझ में आ रहा है ज़ीरो है, क्यों? क्योंकि अल्फ़ा ज़ीरो है तो पूरा प्रोडक्ट ज़ीरो होगा, और ये होना चाहिए डी बाय ए के इक्वल। अब डी बाय ए, डी क्या है आपका, खुद ज़ीरो है, तो ज़ीरो बाय एनीथिंग मतलब ज़ीरो, तो ज़ीरो बाय ए था वन मतलब ज़ीरो, तो ये ज़ीरो ये ज़ीरो, ये भी हो गया वेरीफाई। इस तरह से इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। ये क्वेश्चन मुझे इंपॉर्टेंट लगा था सारे क्वेश्चंस में, तो मैंने कर दिया। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये आपको दे रखा है क्या, four x square plus five root two x minus three. तो सिर्फ काम की चीज़ें हैं वो मैं लिख देता हूँ। मुझे प्लस करके मिलना चाहिए फाइव रूट टू, मल्टीप्लाई करके मिलना चाहिए four into minus three means minus twelve. अब थोड़ा सा आपको यहाँ पे सोचना है, आप ये सोचिए कि ट्वेल्व जनरली सिक्स टू जा होता है, मेरे पास फाइव रूट टू है और ये नेगेटिव साइन है, मैं अगर सिक्स रूट टू जैसा कुछ लेकर आ जाऊं और इसमें रूट टू मल्टीप्लाई कर दूं तो root two into root two क्या होगा, सिक्स इंटू टू मतलब ट्वेल्व। ऐसे सोचिए आप, फाइव रूट टू मुझे प्लस करके चाहिए तो obviously six root two plus minus something होगा, और प्लस क्या होगा माइनस ही होगा, ये भी आप समझ रहे हैं। पर इसको समझिए आप इस तरह से कि मुझे सिक्स टू जा ओवरऑल लेकर आना है क्योंकि माइनस ट्वेल्व आ रहा है, अगर आप फोर और थ्री लेते तो फाइव रूट टू से आप बहुत दूर हो जाते, इसीलिए it is clear for sure कि आपके दो नंबर्स होंगे क्या, सिक्स रूट टू और माइनस वन रूट टू या simply minus root two. Very very easy, six root two minus root two. ठीक है, ये वन लिखे ना लिखे एक ही बात है, आपके समझाने के लिए था ये। वंस अगेन आप प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा करेंगे उतने ज़्यादा आपके लिए ईजी हो जाएंगे। तो ये आपको मिल रहा है क्या, four x square plus six root two x minus root two x minus three. अब यहाँ भी थोड़ा ट्रिकी है, आपको मिल रहा है four x square plus six root two. तो आप खुद सोचिए, रूट टू इधर भी आ रहा है, रूट टू इधर भी आ रहा है, और फोर के अंदर भी रूट टू होता है। जिस तरह से आपने ट्वेल्व को six root two into root two करके निकाला, उसी तरह से आपका फोर क्या होता है, two root two into root two. Root two into root two मतलब आपको टू मिल जाएगा, टू टू या फोर हो जाएगा। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, ताकि जब मैं कॉमन लूँ तो मुझे फैक्टर्स विदाउट एनी डिनोमिनेटर मिल जाए, इसीलिए हमें इस तरह से थोड़ा सोचना पड़ेगा। तो फोर को मैंने लिख दिया क्या, two root two multiplied by root two x square, बाकी एज it is. तो ये हो रहा है टू रूट टू और एक्स, एक्स स्क्वायर था तो अंदर आपको मिल रहा है रूट टू एक्स। अब टू रूट टू मैं क्या मल्टीप्लाई करूँगी, सिक्स रूट टू आ जाए, वेरी इजी, थ्री और प्लस थ्री क्योंकि प्लस था। उसी तरह से root two x plus three. देख लीजिए आप, आपको आखिरी दो नंबर्स में मेहनत नहीं करना पड़ रही, इसीलिए आप सभी को या जितने भी टर्म्स हैं, मैक्सिमम टर्म्स है, उसमें से जो कॉमन फैक्टर आ जाए उसको निकाल लीजिए। ये minus one, so two root two x minus one into root two x plus three is equals to zero. दोनों को जीरो किया आपने, आपको मिल रहा है x is equals to one upon two root two, ये तो बहुत ईजी है, और एक्स इज इक्वल्स टू इधर गया तो minus three by root two. ठीक है, चलिए अब यहाँ से पहले मैं ए बी सी लिख लेता हूँ, यहाँ से भी क्या बल्कि यहाँ से लिख लेता हूँ ए बी सी। ए था आपका फोर, बी था फाइव रूट टू, सी था माइनस थ्री। ठीक, अब सम ऑफ रूट्स, तो one upon two root two minus three upon root two. ठीक, तो टू रूट टू ये हो गया इसका एल सी एम, यहाँ पे वो मल्टीप्लाई करना है सिर्फ two, so one minus three into two means one minus six by two root two, मतलब minus five by two root two. अब क्या ये माइनस बी बाई के इक्वल है, तो माइनस बी बाई आपका क्या है, minus five root two upon four. अब कन्फ्यूजन ये होता है कि यहाँ पे आपको मिल रहा है minus five root two by four और यहाँ पे minus five by two root two, ये दोनों सेम है। अभी मैंने फोर को two root two into root two लिखा है, तो वापस से मैं वही कर रहा हूँ, Two root two into root two, तो ये कैंसिल हो गया, आपको वापस से minus five upon two root two मिल रहा है। तो इस तरह से वेरीफाई हो गया। ये क्वेश्चन है इजी पर थोड़ा सा ट्रिकी है, इसीलिए मैंने इसको भी करना चाहा। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा अभी तक। अब प्रोडक्ट इसका इजी है। प्रोडक्ट में आपको one upon two root two multiplied by minus three by root two, so minus three upon two root two into root two means root two into root two two, two into two four, so minus three by four is equals to c by a. अब सी आपका minus three, a four, so minus three by four. Very very easy, ये हो गया वेरीफाई। इस तरह से क्वेश्चन आपका सॉल्व होगा। Then question number eight, v square plus four root three v minus fifteen. ये क्वेश्चन तो बिल्कुल क्वेश्चन सिक्स जैसा ही है, बहुत कुछ सिमिलर है। V square plus four root three v minus fifteen, इसको आप ले लीजिए इक्वल टू पी वी, क्योंकि वेरिएबल we है। अब हमें प्लस करके चाहिए फोर रूट थ्री, मल्टीप्लाई करके चाहिए माइनस फिफ्टीन। एक बार फिर अब देखिए फिफ्टीन क्या होता है, फाइव इंटू थ्री, थ्री क्या होता है, five root three into root three. बस इतना आप कर लेंगे तो ही आपको बहुत बड़ी हिंट मिल जाएगी। फोर रूट थ्री है, नेगेटिव साइन है, तो फाइव रूट थ्री में से रूट थ्री सब्ट्रैक्ट हुआ होगा तो ये आपको फोर रूट थ्री मिला होगा, मल्टीप्लाई हुआ होगा तो माइनस फिफ्टीन मिला होगा। So five root three minus root three, five root three minus root three, इस तरह से आप सोचिए। सो ये हो रहा है आपका v square plus five root three v minus root three v minus fifteen is equals to zero. इधर आप जैसा आपने पिछले क्वेश्चन में फोर को ब्रेक करा था वो भी नहीं करना है, कुछ नहीं है, इधर वन है तो डायरेक्टली आप we common लेके अंदर v plus five root three लिख सकते हैं। उसी तरह यहाँ पे भी v plus five root three. Fifteen अभी आपने देखा होता है क्या, five root three into root three मतलब कि फिफ्टीन। सो इधर आपको सिर्फ रूट थ्री का मल्टीप्लाई करना है, root three into v root three v root three into five root three fifteen. Minus sign दोनों जगह है तो माइनस साइन यहाँ पे भी आ गया। So v minus root three v plus five root three is equals to zero. So v is equals to root three and v is equals to minus five root three. दो वैल्यूज आपको मिल रही है। अब यहाँ पे मैं ए बी सी लिख लेता हूँ। ए है आपका वन, बी है फोर रूट थ्री और सी है माइनस फिफ्टीन। तो सम आपका क्या हो जाएगा, root three minus five root three means minus four root three, और माइनस बी बाय ए मतलब माइनस बी था आपका four root three upon one, लिखे ना लिखे की बात है, वही वैल्यू आपको मिल रही है। तो ये दोनों चीज़ आपकी हो गई वेरीफाई।
अब प्रोडक्ट ये आपका क्या होता है, सी बाय ए, तो पहले root three into minus five root three, so minus five into root three into root three मतलब थ्री, मतलब minus fifteen is equals to C by A. तो सी है आपका माइनस फिफ्टीन, ए है आपका वन। हर एक चीज़ में लिख नहीं रहा हूँ, आप समझ चुके हैं। आपको सिर्फ ये देखना है कि आपको finally minus B by A और C by A, alpha plus beta and alpha into beta के इक्वल मिल रहा है कि नहीं। तो हर जगह हमें ये मिल रहा है। That's it, hence proved. Then आपका last question ninth, y square plus three by two root five y minus five. अब ये क्वेश्चन हमने जो अभी करा था Sample question, और अभी सिक्स और एट्थ करे, उन दोनों का मिक्सचर है, ये समझ लीजिए, उन दोनों क्वेश्चन का मिश्रण है। तो पहले आप क्या करेंगे, इस टू से छुटकारा पाएंगे। कैसे? इस पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करके। तो आपको ये क्या मिल जाएगा, two y square plus three root five y, ठीक है, ये टू और टू कैंसिल हो जाएंगे, और फाइव टू जा ten, minus ten is equals to ये वाई है तो पी वाई, ये आपको मिल रहा है। अब प्लस करके आपको चाहिए थ्री रूट फाइव और मल्टीप्लाई करके आपको चाहिए टू इंटू माइनस टेन मतलब माइनस ट्वेंटी। एक बार फिर आप देख लीजिए, हिंट आपको मिल गई। ट्वेंटी आपका क्या होता है, फाइव फोर जा, ठीक, या फोर फाइव जा, फोर फाइव जा मतलब four root five into root five जा। क्यों कर रहा हूँ ऐसा मैं? क्योंकि मेरे पास थ्री रूट फाइव है, मुझे फोर रूट फाइव में से रूट फाइव माइनस करना है। ऐसा मैं करूँगा तो मुझे थ्री रूट फाइव मिल जाएगा, मल्टीप्लाई करूँगा तो माइनस ट्वेंटी मिल जाएगा। इस तरह से आप सोचा करिए। मैंने इसीलिए तीन क्वेश्चंस करे ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाए और आप खुद भी इसको सॉल्व करें देखें तो आपके लिए भी ईजी हो जाएगा। चलिए, so four root five minus root five, then four root five minus root five, ठीक है, minus twenty and three root five. So two y square plus four root five y minus root five y minus ten is equals to zero. आपने टू वाई कॉमन लिया, so y plus two root five, ठीक, उसी तरह से y plus two root five. अभी हमने ट्वेंटी को ऐसा लिखा, अब टेन कैसा लिखा जाएगा आपका, two root five, five to जा टेन होता है, तो आपको सिर्फ रूट फाइव मल्टीप्लाई करना है। दोनों जगह माइनस है तो minus root five. So two y minus root five multiplied by y plus two root five is equals to zero. So y is equals to root five by two and y is equals to minus two root five.
अब यहाँ पे आपका ए बी सी क्या था, ये इक्वेशन है अपनी, तो ए है आपका टू, बी है थ्री रूट फाइव और सी है माइनस टेन। चलिए तो माइनस बी बाय ए मतलब three root five by two minus का। अब दोनों को आप प्लस कीजिए रूट्स को, तो root five by two minus two root five, तो root five minus four root five by two means minus three root five by two. दोनों की दोनों वैल्यूज आपकी इक्वल आ गई। ये आपका हो गया वेरीफाई। देन प्रोडक्ट, तो root five by two into minus two root five, two और two cancel, root five into root five means five minus का। अब सी बाय ए, तो सी बाय ए में minus ten upon two means minus five, ये दोनों भी इक्वल आ गए। देख लीजिए प्रोडक्ट और सम माइनस बी बाय और सी बाय ए के इक्वल आ गया।